दोस्तो हिंदू धरम में नाग और नागिन को देवता माना जाता है नाग पूजा का प्रचलन प्राचिन काल से ही रहा है हिंदू पुरानिक ग्रंथों, किस्सों, कहानियों, आदी में कई तरह के नागों के बारे में उलेख मिलता है इच्छाधारी नागिन के पास नागमनी होती है, नागमनी का रहे से आज भी उल्जा हुआ है इसी तरह की महत्व पुरन और ग्यान वर्धक जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल समरिधी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके पुरानिक लोग कताओं के अनुसार नाग के पास एक मनी होती है, जिसे नागमनी कहा जाता है ये कोई साधारन मनी नहीं होती, इसमें कई प्रकार की दिव्वे शक्तियां होती है अगर नाग को मार दिया तो उसे आग में जला देना चाहिए, नहीं तो नागिन नाग की आँखों में मारने वाले की तस्वीर देखकर बदला लेती है भविश्य पुरान सहित दूसरे पुरान और शास्तरों में भी बताया गया है कि साप को नहीं मारना चाहिए, इससे बड़ा दोश लगता है और कई जनमों तक इसकी सजा भुगतनी पड़ती है भारत में आमतार पर मानते हैं कि अगर किसी नाग को मारा तो नागिन जरूर बदला लेगी क्या वास्तव में ऐसा होता है, कितनी सच्चाई है इस बात में सापों को लेकर तमाम बाते कहीं जाती हैं तो आज हम इसे एक सच्ची घटना द्वारा जानते हैं दोस्तो तब क्या हुआ जब इच्चाधारी नागिन ने दिया एक बच्चे को जनम और व्यक्ती की एक गलती के कारण इच्चाधारी नागिन ने उसके साथ जो किया सुनकर लोगों के होश उड़ गए दोस्तो ये चमतकारी घटना है राजस्थान के एक छोटे से गाउं खुरी गाउं की दरसल ये घटना घटित हुई खुरी गाउं के मुख्या और वहां के सबसे धनी इनसान अजीत जी के साथ अजीत करीब आज से साथ साल पहले एक साधारन एवं गरीब व्यक्ति का जीवन वितीद करते आ रहे थे वो अकसर जंगल में अपनी बक्रियां चराने जाया करते थे एक दिन बक्री चराते चराते वो जंगल के थोड़ा और अंदर निकल गए उसी जंगल में एक इच्छाधारी नागिन अपने नाग के साथ एक विशाल पेड़ के पास रहा करती थी वो नागिन घरबवती थी शाम का वक्त था और अजीत जब उस पेड़ के पास से गुजरा तो उसे वहां एक तेज चमकती चीज़ दिखाई दी परंतु साथ ही वो दोनो नाग नागिन भी वही थे उन्हें देख वो थोड़ा सा डर गया और तुरंत ही वहां से जल्दी से घर की और भागा अजीत इतना घबराया हुाथा कि उस समय तो उसने पीचे मुड़ कर तक नहीं देखा परंतु उस रात उसके ध्यान में वो चीज़ जो चमक रही थी वो बार बार आ रही थी वो इतना तो समझी गया था कि वो हो ना हो बहृती मुल्यावान चीज़ थी और अगर वो ख़िप कर उस पेड के पास रहरे नाग नागिन को देखने लगा कुछ देर देखने के बाद उसने ध्यान दिया कि नागिन तो घर बबती है वो उसरात घरा कर सोचने लगा कि यह अच्छा मौका Install जब नागिन अपने बैचे कर सही मौके का इंतजार करने लगा एक दिन वो मौका भी आया जब नागिन अपने बच्चे को जनम देने वाली थी तब ही चुपके से अजीत नाग के मूँ पर तेजी से गोबर मारा और फिर एक बड़े पत्थर से नाग को मार डाला फिर उसने नागिन और उसके बच्चे को भी मार डाला और उस मनी को उठा कर जल्दी से घर की तरफ निकल पड़ा परंतु उधर नागिन किसी तरह बच गई थी और बस बेहोश पड़ी थी जब नागिन को होश आया और उसने अपने बच्चे और पती को मरा देखा तो उसके दुख दर्द का ठीकाना नहीं रह वो उस समय गुसे से पागल होए जा रही थी और उसने अजीत से बदला लेने की ठानी प्रंतु मनी चली जाने के कारण वो अपनी शक्तियों का परियोग नहीं कर सकती थी प्रंतु अभी भी वो अपना रूप तो बदल ही सकती थी इधर अजीत को जैसे ही मनी मिली उसका पूरा जीवन ही परिवर्तित हो गया उसकी फसल इस बर काफी अच्छी हुई और काफी महंगे भाव में भी बिकी उसकी तो जैसे मानो लोटरी लग गई हो क्योंकि जो भी वो धंदा कर रहा था उसे हर जगे से लाब मिल रहा था और अजीत को पता था कि ये सब उस चमतकार जीवर्ति नागमनी का ही कमाल है गाव में हर जगे उसका नाम था अजीत के इस रुटबे को देख एक अच्छा रिश्टा अजीत के लिए उसके पासे के गाव से आया और सुनीता नाम की एक सुन्दर इस्तरी से उसका विवाह संपन हुआ सुनीता अपने पती अजीत को बहुत प्यार करती थी और बहुत इज़त देती थी दोनों एक दूसरे का कदम कदम पर साथ निभाते उनकी जोड़ी गाउं में मिसाल बन चुकी थी उधर नागिन भी एक पुरुष का रूप धारन कर कुनाल नाम से अजीत के यहां उसका मुझशी बन गया और अजीत का व खुशी का टिखाना नहीं रहा उस तिन वो खुद अपने मुझशी कुनाल के पास गया और बोला कि देखो कुनाल मेरा कोई भाई नहीं है प्रंतु जब से तुम्हारा साथ मिला है तुम मेरे सगे भाई से भी कहीं अधिक बन चुके हो आज मैं बहुत खुश हूँ इसलि तब इसी कुटिया में उसकी मा की जान उसे जनम देते ही चली गई थी उसके पिता तो पहले ही गुजर चुके थे तब एक बुड़े बाबा ने उसकी मा को वहीं दफना दिया था और अजीत को उसी बुड़े बाबा ने पाला था अजीत बताता है कि जब भी उसके साथ क कोई बुरी घटना होती है यहां वो दुखी होता है तो बस वो इसी कुटिया के पास चला आता है यहां उसे एक अनोखे सुकून का एहसास होता है अजीत आगे बताता है कि आज तुम दोनों को मैं इसलिए यहां लाया हूं क्योंकि तुम दोनों अब मेरी जिन्दगी का एक एहम हिस्सा बन चुके हूँ दोस्तों ये सुन सभी की आँखों में पानी भराता है कुछ देर रुकने के बाद जब वे वापिस पहाड़ी से होते हुए घर को जाते हैं तो अचानक उनकी गाड़ी पहाड़ी पर एक बड़े पथर से टकराती है और गाड़ी को जोर का जट का लगता है जिसके कारण अजीद तो कार में फसा रहता है परन्तूस की पतनी सुनीता पहाड़ से नीचे गिर एक पेड़ पर अटक जाती है और उस पेड़ के ठीक नीचे ही बहुत गहरी खाई थी दोस्तों वो रात कार्तिक पुरनिमा की ही थी कुनाल अपनी शक्तिया पाकर पुन है नागिन रूप धारन कर लेता है अजीद कुनाल को देख चौक जाता है क्योंकि कुनाल अब नागिन में पुन है बदल गया था वो नागिन अजीद को बताती है कि कैसे ठीक इसी तरह वो भी इस्थिती में फसी थी जब अजीद ने उसका पूरा घर संसार उट लिया था उसके पती और बच्चे को मार कर और आज मेरे पास बदला लेने का मौका है अजीत गाहल गाड़ी में फसा हुआ था और रो रोकर नागिन को बोलता है कि भले मेरी जान ले लो परन्तु मेरी पतनी घर्बवती है उसे छोड़ दो परन्तु तबी उस नागिन क को अपनी वही स्थिति याद आती है कि क्या होता है जब कोई अपना च्छिन जाता है ये जिन्दगी का सबसे बड़ा दुख होता है नागिन ने अजीत का उसकी पतनी के प्रती सचा प्यार देख उसे माफ कर दिया और उसकी पतनी को पेड़ से निकाल बचा लिया तथा दोनों को हॉस्पिटल छोड़ खुद वापिस जंगल में उसी विशाल पेड़ के पास चली गई जब अजीत हॉस्पिटल से सवस्थ होकर अपनी पतनी के साथ घर वापिस लोटा तो उसे अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने जाना कि उसने कितनी बड़ी गलती करी है वो नागमनी को लेकर उसी विशाल पेड़ के पास गया और उस पेड़ के पास उस नागमनी को रख फूट फूट कर रोने लगा और शाम को घर वापिस आ गया दोस्तों कभी कभी इंसान लालच में इतनी बड़ी गलती कर बैठता है कि फिर वो उस गलती को कभी ठीक कर न भारतिय दर्शन में कहा गया है कि जीने का हक सबी को है इसलिए किसी जीव की हत्या नहीं करनी चाहिए लेकिन जोतिश इससे एक कदम और आगे जाकर इसकी व्याख्या गरता है जोतिश शास्तर के अनुसार सरप को मारने से सरपदोश और पित्रदोश लगता है इन दोशों क कि वज़े से जीवन में कई तरह की परिशानियां कारों में बाधा और सिंतान समंदी विश्यों में कश्ट मिलता है बहुत से लोगों की जनम पत्री में काल सरप सरपदोश और पित्रदोश होने की स्थिति में यही कारण बताया जाता है तो ऐसे में दोस्तों आज की दिवार पर बनी रहेगी साथ यगर आप इसी तरह की वीडियो की अपडेट पाना चाहते हैं ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो आप अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती आपका बहुत बहुत धन्यवाद